दोस्तों, आज मैं इस Video me दिखाऊंगा film itihaas movie की शूटिंग लोकेशन, जो rajasthan के jaipur dist के mahar kala गांव है। यहीं पे दोस्तों itihaas movie की शूटिंग हुई थी। itihaas movie दोस्तों 1997 में आई थी और इसमें ajay devgan, twinkle khanna, raj babbar, amrish puri की मुख्य भूमिका थी दोस्तों। तो इसी की शूटिंग दोस्तों mahar kala गांव में हुई थी। तो आइए चलते हैं, मैं बैक कैमरे से पूरे सीन आपको दिखाता हूं यहाँ के।
पहले आप यहाँ का चारों तरफ का नज़ारा देख लीजिए दोस्तों, बड़ा ही हरा भरा नज़ारा दिखाई दे रहा है चारों तरफ का, क्योंकि इस वक्त बारिश का मौसम है दोस्तों। काफ़ी हरियाली छाई हुई है चारों तरफ और काफ़ी रोचक सीन है यहाँ का। और ये mahar kala गांव का खेल मैदान है दोस्तों, और ये मैदान गांव के बाहर बना हुआ है दोस्तों। तो इस गांव में दोस्तों काफ़ी फिल्मों की शूटिंग हो चुकी है और होती ही रहती है अक्सर। तो काफ़ी पुराना गांव है और काफ़ी पुरानी हवेलियां यहाँ पे बनी हुई हैं, तो अक्सर यहाँ पे शूटिंग होती रहती है दोस्तों। तो इतिहास फिल्म में दोस्तों एक गाना है achko machko kya kru ram, जो twinkle khanna पे फिल्माया गया है, वो इसी जगह पे शूट हुआ था दोस्तों, जो मैं अभी आपको स्क्रीनशॉट लगा के मैच कराऊंगा। आप अच्छे से मैच कर सकते हैं। और ये चारों तरफ का आप सीन देखिए, बड़ा ही प्यारा सीन है, हरा भरा। तो एक सीन तो कुछ इस तरह से आता है फिल्म में दोस्तों, ये आप सामने देख रहे होंगे, ये ये गेट और पूरी दीवार को आप मैच कर सकते हैं स्क्रीनशॉट में। ये गेट भी आप साफ दिखाई दे रहा है स्क्रीनशॉट में, ये पूरी दीवार। तो ये यहीं से लिया गया सीन है दोस्तों। ये लोगों के लिए पहले टेंट लगा दिया गया था, जो वो टेंट भी साफ दिखाई दे रहा होगा स्क्रीनशॉट में। तो ये यहीं का लिया गया सीन है दोस्तों, आप अच्छे से मैच कर सकते हैं। इस तरफ आते हैं तो दोस्तों एक सीन इस तरह से लिया जाता है, जो twinkle khanna को डांस करते हुए दिखाया जाता है दोस्तों। आप ये स्क्रीनशॉट में मैच कर सकते हैं। उन पहाड़ों की डिजाइन आप देख सकते हैं, पहाड़ों के डिजाइन को आप अच्छे से मैच कर सकते हैं इस शूट में। तो ये यहीं से लिए गए सीन है दोस्तों पूरे। और यह है यहाँ का चारों तरफ का नज़ारा। ये पहले दोस्तों यहाँ पे इतने मकान बने हुए नहीं थे, ये बैकग्राउंड में पहले कुछ भी नहीं था यहाँ पे। और एक सीन दोस्तों इस तरह से आता है फिल्म में, raj babbar बैठे हुए हैं और वो छतरी आपको साफ दिखाई दे रही होगी। पहाड़ों का सीन आप मैच कर सकते हैं। और ये सफ़ेद कलर में जो छतरी दिखाई दे रही है सामने, वो भी इसमें साफ नज़र आ रही है। तो ये भी यहीं का सीन है दोस्तों। और ये चारों तरफ का नज़ारा आप देख ही रहे हैं, बड़ा ही रोचक सीन है यहाँ का। तो दोस्तों पहले यहाँ पे रेत ही रेत थी, अब ये घास उगाया है। पहले सूखी रेत ही रेत चारों तरफ बिखरी हुई थी यहाँ पे। और दोस्तों एक सीन कुछ इस तरह से आता है, वही आप ये दीवार देख रहे होंगे बैकग्राउंड में, और ये गेट का सीन आप अच्छे से मैच कर सकते हैं। ये यहीं से लिया गया सीन है दोस्तों, आप अच्छे से मैच कर लेना। और ये चारों तरफ बरगद के पेड़ आपको दिखाई दे रहे होंगे। इस गांव में आपको खूब देखने को मिलेंगे बरगद के पेड़। आप कभी आओ तो एक शिवालय का धाम भी है, तो काफ़ी श्रद्धालु वहाँ पे सावन मास में बहुत ही आते हैं दोस्तों यहाँ पे। तो एक सीन दोस्तों इस छतरी का भी लिया जाता है फिल्म में। ये देखिए आप स्क्रीनशॉट में मैच कर सकते हैं इस छतरी को। और उन मकान की वजह से वो पहाड़ों का सीन दिखाई नहीं दे रहा दोस्तों। बाकी ये पहाड़ों का सीन भी आप मैच कर सकते हैं और इस छतरी को आप अच्छे से मैच कर सकते हैं। ये यहीं से लिया गया सीन है। अगला सीन दोस्तों ये पास से लिया जाता है छतरी का, जिसमें इन सीढ़ियों को साफ दिखाई दे, सीढ़ियाँ साफ दिखाई दे रही हैं दोस्तों, जिसमें शक्ति कपूर और अरुणा ईरानी बैठे हुए हैं। तो आप इसको मैच कर सकते हैं अच्छे से। और ये पहाड़ों का सीन बड़ा ही रोचक है दोस्तों। गांव के चारों तरफ पहाड़ी पहाड़ आपको नजर आएंगे यदि आप कभी आप यहाँ आए तो। तो ये पूरा गांव पहाड़ों के बीच में बसा हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हैं, बड़ा ही प्यारा सीन है।
दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करें, और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं दोस्तों, और मिलते हैं किसी अगली शूटिंग लोकेशन पे। तब तक के लिए जय हिंद।